हलो दोस्तों तो आगए हैं हम अपने पार्ट सेकेंड के साथ जिसमें हम आपको पढ़ाएंगे यूकलिट डिविजन लेमा आप देख रहे हैं आपका चैनल ओल्ली फोर करियर और मैं हूँ आपके साथ जमन तो चलिए स्टार्ट करते हैं यूकलिट डिविजन लेमा हमने लास्ट वीडियो में डिसकेशन किया था जो रियल नंबर्स का इंट्रोडक्शन मैंने आपको दिया था चैप्टर नंबर वन मैस का अगर आप नए हैं आपको नहीं पता है तो पहले आप जाके पार्ट फर्स देख लिए जो इसका इंट्रोडक्शन वीडियो है उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा आप वहां से जाके देख सकते हैं ठीके तो मैंने जो है आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में ये बताया था कि पहला जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो होगा आपका यूकलिट डिविजन लेमा क्या होता है यूकलिट डिविजन लेमा कैसे होता है कहां से यह आया यूकलिट डिविजन लेमा में यूकलिट जो है हमारे यह वर्ड यूकलिट यह जो है एक मैथमेटिशन का नाम है यूकलिट उनका नाम था और यहां पर जो लेमा है डिवि है उसे हम कहेंगे लेमा ठीक है तो यूकलिट डिविजन लेमा यहां से नाम आया चलिए आगे स्टार्ट करते हैं यूकलिट डिविजन लेमा को हमने समझ तो लिया इसका नाम का क्या मतलब है आप देखते हैं यूकलिट डिविजन लेमा में है क्या Euclide division lemma says that for any two positive integers say A and B there exist two unique integers say Q and R such that A equal to BQ plus R where R is less than and equal to R is greater than and equal to 0 and R is less than B क्या मतलब हुआ इसका कैसे हुआ यह आपको हम करके दिखाते हैं तो आपको clear समझ में आएगा चलिए division आता है ना सबको जल्दी अल्दी comment कीजे सबको आता है ना division I hope आप सबको ही आता होगा चलिए तो start करते हैं division यह कोई जादा खाश चीदने हैं बद division कोई एक अलग group में दिखाया है division मैंने आप से कहा कि बेटा आप जो है 9 का division जो है 3 से कर दीजिए तो आपने क्या किया आपने जो है इस 9 को ऐसे ठीक है ऐसे लिख लिया और यह 3 से divide कर दिया आपने का असर 3 3 3 जा 9 यह मेरा आंसर आगे 0 यही तो किया आपने अब देखी तो इसमें जब आपने किया तो यह जो है आपका आपकी जानकारी के लिए बता दू वैसे तो यह प्रिवियस बताया जाता है यह जो आपका यह जो 9 है आपके यह आपका डिवीडेंड ठीक है ये जो है आपका 3 ये है आपका डिवीजर ठीक है ये जो है आपका ये है रिमेंडर और ये जो है आपका यह वाला 3 यह है कोईशन अब यहां पर कंफिज्व मत होई यह का कि यहां भी 3 है यहां भी 3 है तो दोनों एक ही जैसे नहीं देखिए कैसे हम पहुचानते हैं क्या डिवीडेन्ड है क्या कोईशन डे क्या रिमेंडर है जिस नंबर को हम डिवाइट कर रहे हैं यानि जब डि dividend क्या कहेंगी dividend जिस number से divide कर रहे हैं उस number को कहेंगी divisor ठीक है तो यानि हम dividend को divisor से divide कर रहे हैं यानि 9 को हम 3 से divide कर रहे हैं ठीक है जो number हमारा मतलब divide करने के बाद last में जो आपका बचता है उसे हम कहते है remainder और जो हमारा answer आता है उसे हम कहतao है quotient इतनी बात के लिए रहे ठीक है अब यहीं से देखी आपका यह जो ड묶िफ है मान कीमि लिजए मैने इसे मान लिए ठीक है डिवीडेंड को मैने अ मान लिआ अब यह जो आपका है ठेक है को मैंने क्यों मान लिया और आपका ये जो डिवीजर है इसे मैंने भी मान लिया और आपका जो रिमेंडर है इसे मैंने आर मान लिया अब ये हमाना डिवीडेंट डिवीडेंट यानि 9 is equal to यानि थ्री पहले यह आएगा यह आएगा बात एक ही है लेकिन फिर भी अगर फॉर्मले के हिसाब से देखें तो ठीक है तो डिवीजर यानि थ्री इन्टू कोईशन थ्री प्लस रेमेंडर आर यानि जीरो अगर हम इसे ऐसे ऐल्फबेटिकल ली फॉर्म में लिखें तो हो इक्वल टू बी क्यू प्लस र यह आपका फॉर्मला आ गया ठीक है एक्वल टू बी क्यू प्लस र यानि 9 इस इक्वल टू 3 इंटू 3 प्लस 0 अब यहां प्लस 0 लिखें यह ना लिखें कोई फर्क ने पड़ता बट अगर रिमेंडर यहां हमारे जीरो के अलाबा कुछ औ और आजाता तो बहुत ही फर्क पड़ता ठीक है आप समझ सकते हैं अगर मैं किसी भी नंबर में 0 प्लस करता हूं तो कुछ फर्क नहीं पड़ता लेकिन अगर मैं किसी नंबर में 0 के अलाबा और कुछ भी प्लस करता हूं तो बहुत ही जादा फर्क पड़ता है ठीक है तो तो यहां पर जो है यह हमारा formula बन गया a is equal to bq plus और यह हमारा euclid division lemma हो गया अब euclid division lemma सर आपने सिखा दिया क्या होता है euclid division lemma क्यों सीखे हमें से तो देखी euclid division lemma से हम hcf निका सकते है hcf यानी hcf यानी erase कर दें यह note कर लीजिए आप मैं हट गया हूं ठीक है तो इसे मैं erase कर देता हूं हाइस्ट कॉमन फैक्टर हाइस्ट कॉमन फैक्टर क्या है सरी हाइस्ट कॉमन फैक्टर मैंने आपको दो number दिये मान लीजिए let एक number मैंने आपको दिया nine and second number मैंने आपको दिया six मैंने का इनके factors कीजिए आपने लिया नाइन के factors की three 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 हो गया ठीक है three three जा nine ये three बचा फिर three three जा one बचा यानी one लिखो यह न लिखो बात अकी कि McG patITA टो इसी तरखके फैक्टर ह而गए ठी इन टू टू अब इन में से से एक आपको फाकोन ऐसा नमबर निकालना है जो इन दोनों के फैक्टर्ज में आता हो तो आप पहेंगे सर फटक सापकेंगे सर ठी ठी अब ये तो आप प्मेORI असानी से निकाल दिया, अब मैंने आपको एक नमबर दिया 16, एक दिया 8, तो आपने निकाला 2 into 2 into 2 into 2, 2 to the 4, 4 to the 8, 8 to the 16, ठीक है, 8 मैं आपने निकाला 2 into 2 into 2, अब यहां पर मैंने आपसे कहा common निकाल दिये, तो आप कहेंगे सर्फ सभी तो common है, यह आपका पूरा common आ गया, इस 2 का जो है कोई साथ देने वाला नहीं था, इन तीनों का साथ ही मिल गया, यानि हम pairing करते हैं, ठीक है, तो इसी तरह से अगर 2 number के हम factors निकाले, तो उन में से जो सबसे बड़ा factor होता है, जैसे यहां पर तो सिर्फ, जैसे यहां पर मान लीजे, मान लीजे 9 के factors जो होते, यह होते 3 into 3 into 8 into 16, और यहां पर होते 3 into 2 into 16, ठीक है, into 8, तो आप यहां पर यह नहीं कहते के पिर, यह इसका जो है, यह इसका common तो आ रहा है number, बट अगर मैं कहूं, HCF यानि highest common factor, सबसे बड़ा number ऐसा, जो इन दोनों में common आता हो, वो आप कहते 16, ठीक है, तो आपका HCF 16 हो जाता, तो यह होता है हमारा HCF, अब क्या होता है, HCF से क्या कैसे निकालते है, यूकली डिविजन लेमा से HCF, वो हम देखते हैं, तो देखें, यहां पर मैंने कुछ examples दे रखें, आप ही के लिए, जिससे आपको जो है, यूकली डिविजन लेमा और बेटर समझ में आ सके, ठीक है, तो यूकली डिविजन लेमा हमने समझ लिया, यूकली डिविजन लेमा से HCF निकाल सकते हैं, यह भी हमें पता है, लेकिन कैसे निकालते हैं, यह नहीं पता है, तो यह पता कर लेते हैं, जैसे के मान लीजे, अच्छा, जब आप डिवाइड करते हैं, तो आप हमे होता है और जो छोटा वाला नंबर होता है वो भार होता है जैसे कि इसको देख लीज़ा हूँ मैंने यहां आप light लिए far यह 432 को मैंने फॉर घरिटी टू को भार लिए अब क्या करेंगे सिंपली पहले स्टेप में आपको simply divide करना, बस एक trick आ जाती है, वो आपको सीखना है, क्या करना है, पहले तो आप divide करेंगे, 432 into 2 करेंगे, ठीक है, तब यह हो जाएगा, 2 to the 4, 2 to the 6, 2 to the 8, 864, सॉरी, यहाँ पे, 432 into 2, 2 to the 4, 2 to the 6, 2 to the 8, ठीक है, तो 864 आ जाएगा, अब इसे minus करेंगे, तो यह आजाएगा, 10 minus 4, 6, 95 minus 86, आजाएगा, आपका, 96, ठीक है, तो यह आपका आजाएगा, अब आप कहेंगे, सर आगे, अब point लगा दिया, मैंने, और फिर divide, नहीं, जहाँ आपने यह point लगाया, आजाएगा, वहाँ आपका जो है, answer गलत हो जाएगा, आप क्या करेंगे, इसे line को आगे बढ़ाएगे, इसे यहाँ पर ऐसे bracket बना लेंगे, जैसे कि यहाँ पर बनाया है, ठीक है, अब यह जो number है, यह यहाँ पर आ जाएगा, 432 यहाँ पर आ गया, अब 96 से 432 को डिवाइड करेंगे, तो आप कहेंगे साब 96, 96 into 4 कर लेते हैं, 96 into 4, 4, 6, 24, 4, 2 carry, 4, 9, जली बताएगे, 36, 36 plus 2, 38, 384 हो गया, आगे डिवाइड होगा नहीं, मतलब बड़ा number आ जाएगा, तो नहीं अकटेगा, तो हो जाएगा, 12 में से 4 गया, तो बचा 8, 42 में से 38 गया, तो बचा 4, 48, फिर हमने यह कर लिया, अब क्या करेंगे, अब यह number यहाँ पर आ जाएगा, यह step तब तक करते रहेंगे, जब तक आपका remainder 0 ना आ जाए, तो आपने यहाँ पर लिख लिया 96, 96, अभी हो जाएगा, 48 इंटू 2, तो 296, अब हमारा remainder 0 आ गया, अब आप क्या करेंगे, इसे जो है step by step लिख लेंगे, जैसे 96 जैसे, इस form में लिख लेंगे, ठीक है, 960 is equal to 432, इंटू 2 प्लस 96, जैसे देखी, यहाँ पर remainder की, बहुत ज़र रहता आगा, यहाँ पर नहीं लिखते, सब गलात हो जाता, ठीक है, अब फिर इसका लिखेंगे, 432 is equal to 96 into 4, प्लस 48, अब इसका यहाँ पर लिखेंगे, तो यह हो जाएगा, 96 is equal to 48 into 2, प्लस 0, अब जब last में जो divisor, आता है, डिवीजर जो आता है, यह आपका, ठीक है, यह जो divisor आता है, last में यह जो आया है, यही आपका HCF होता है, जब आपका remainder 0 आजाए, सारे steps complete हो जाए, remainder 0 आजाए, फिर जो आपका divisor आता है, वो ही होता है, आपका hcf तो यह आपका hcf आ गया 48 ठेक है इसी तरह से यह आपका question number 2 भी होगा 3 भी होगा 4 भी होगा बहुत ही easy-easy questions नहीं आए तो आप मुझे comment करेंगे मैं उसके लिए एक particular वीडियो बना दूँगा ठेक है यह मैं 860 & 432 का आपको hcf निकालना था तो आपने क्या किया बड़ा नंबर अंदर लिख लिया छोटा भार है अब 432 into 2 864 नॉर्मली ज़िए डिवाइड करते हैं जब आपने माइनस किया तो यह आगे यहाँ पर 96 यहाँ पर सभी से लिख दे रहो मैं 96 आगया अब आपने क्या किया इस नंबर को जो है यहाँ पर लिया इसके अंदर और फिर आपने किया 96 को 432 को 96 से डिवाइड तो यह हो जाएगा 96 into 4384 फिर यह बच्चा रिमेंडर 48 फिर आप जो है 96 को यह देखी यहाँ पर मेरा 3 steps में हो गया लेकिन आप तब तक करेंगे जब तक आपका रिमेंडर 0 ना आ जाए जब तक आपका hcf हो जाएगा तो यानि hcf of 960 and 432 is equal to 48 screenshot ले लिजे आप यह note down कर लिजे मैं हट गया हूँ बोट से ओके तो आगे के जो 3 questions है question number 2, question number 3, question number 4 यह जो examples है यह आप push solve करेंगे answer मुझे comment करेंगे जिससे मैं भी तो देखूँ आपको समझ में आया के नहीं अगर आपको यह video पसंद आई हो तो like करें, share करें, subscribe करें और comment करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ठीक है आपको जो है पार्ट इसका जो next part है वो आपको उसका link जो है description में दे दिया जाएगा ठीक है आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में झार्ट करें झार्ट झार्ट झाल झाल